Welcome dear parents. दोस्तों आज बात करेंगे एक बहुत फ्रीक्वेंटली जो आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा है, बहुत ही कई बार आपकी एक क्वेरी आती है कि बच्चे को अंडा खिलाना कब से चालू करें, खिलाएँ या नहीं खिलाएँ, एग के फ़ायदे क्या हैं, एग के नुकसान क्या हैं, किस फॉर्म में खिलाएँ, किस फॉर्म में खिलाने से उसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो दोस्तों आइए अंडे से रिलेटेड जो आज एक डिटेल में बात करते हैं। तो जो पहला सवाल सबसे कॉमनली पूछा गया कि बच्चे को अंडा खिलाना कब से स्टार्ट करें, तो देखिए एग जो है वो एक एलर्जिक फूड की श्रेणी में आता है। एलर्जिक फूड वो होते हैं जब जब बच्चे को इंट्रोड्यूस कराते हैं तो उसके बाद बच्चे में कुछ रिएक्शंस आ सकती हैं। और इन एलर्जिक फूड के ऊपर मैंने अपना एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है, आप वहां पर जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं और मेरा सजेशन है कि पहले वो वीडियो जरूर देखें। तो अंडा एक मोस्ट कॉमन एलर्जिक फूड की कैटेगरी में है और पहले गाइडलाइन ये थी कि जो एलर्जिक फूड है उन्हें लेट दिया जाना चाहिए, मतलब बच्चे को लेट इंट्रोड्यूस कराएं। और जो कॉमनली एलर्जिक फूड थे उनमें काउ मिल्क था, एग और नट्स, चाहे वो पीनट हो या ट्री नट्स हो। तो काउ मिल्क की गाइडलाइन थी एक साल के बाद में, आपके पास अंडे दो साल और जो नट्स हैं वो तीन साल बाद, ऐसा पहले की गाइडलाइन थी। लेकिन बाद में रिसर्चेज में ये देखा गया कि यदि हम बच्चे को ये फूड लेट भी देते हैं, लेट इंट्रोड्यूस कराते हैं, तो भी भविष्य में वो उसे एलर्जी से नहीं बचाते हैं। जबकि इसके विपरीत ये देखा गया, अगेंस्ट जस्ट अपोजिट ये गाइड देखा गया रिसर्चेज में कि यदि इन एलर्जिक फूड को जितना जल्दी स्टार्ट कर देते हैं तो बाद में उस वो बच्चा जो है उस एलर्जी से बचा रहता है। तो बाद में गाइडलाइन थोड़ी चेंज हो गई है और अभी ये है कि आप एलर्जिक फूड को जल्दी इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। जल्दी का मतलब छः महीने तक केवल ब्रेस्ट मिल्क, ब्रेस्ट फीडिंग, और छः महीने के बाद आप इनको स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहां पर यह रहता है कि जो एग है उसके दो पोर्शन है, egg white and egg yolk. तो देखिए जो ये एलर्जिक रिएक्शंस आती हैं, ये एलर्जिक रिएक्शंस बेसिकली आती हैं बिकॉज ऑफ प्रोटीन। तो एग वाइट जो है वो एक प्रोटीन का अच्छा सोर्स है और एग योक जो है वहां पर प्रोटीन नहीं है। तो ये मेरा एक सजेशन है कि आप जब एग इंट्रोड्यूस करा रहे हैं बच्चे को तो स्टार्टिंग में उसे आप एग योक से एग योक दीजिए उसे मैश करके, और लेटर ऑन धीरे धीरे फिर आप उसे एग वाइट भी स्टार्ट कर दें। लेकिन ऑलवेज रिमेंबर आप उसे मैश्ड फॉर्म में दें और जब भी आपने इंट्रोड्यूस कराया है एग को तो उसके बाद अगले 48 घंटे तक बच्चे में ये देखें कि कहीं कोई एलर्जी के साइन तो नहीं आ रहे हैं। ये एलर्जी के साइन कौन से हो सकते हैं, ये आप मेरा, मैंने अभी बताया आपको कि आप मेरा वो वीडियो देखिए, वो कंप्लीट एलर्जिक फूड के ऊपर है, वहाँ मैंने सब कुछ डिस्क्राइब किया हुआ है। तो क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं वो आपको पता होने चाहिए।
दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया है कि अंडे खिलाने से बच्चे को नुकसान क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए, नुकसान में एक तो बात हमारी हो गई है कि egg allergy वाली, तो एलर्जी जो है वो माइल्ड फॉर्म में भी हो सकती है, हल्के लक्षण भी आ सकते हैं या बड़े लक्षण भी आ सकते हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। तो एक नुकसान तो एलर्जी वाला हो गया। दूसरा, यदि एग, कई बार मुझसे पेरेंट्स आते हैं, वो पूछते हैं और उनके घर में एग चलते नहीं है, तो वो कहते हैं कि हम बच्चे को बाहर से खिला देते हैं। तो वहाँ मेरी एक ओपिनियन रहती है कि प्लीज़ आप बाहर से उसको मत खिलाइए, वो पता नहीं सुबह का बॉईल किया हुआ रखते हैं, कितनी देर का है, और एग एक ऐसी चीज़ है जो बहुत जल्दी इन्फेक्टेड हो जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि सही जगह से ख़रीदा हुआ है और उसे अच्छे से कुक किया हुआ है, क्योंकि रो एग यदि कभी खाया जाता है या गलती से चला जाता है तो वहाँ पर एक इन्फेक्शन होता है साल्मोनेला का, एक बैक्टीरिया होता है साल्मोनेला का, इन्फेक्शन का एक बड़ा खतरा रहता है। तो दूसरा नुकसान इन्फेक्शंस का। तीसरा, अगर बहुत एक्सेस क्वांटिटी में दिया जा रहा है, ठीक है ना, यूजुअली ऐसा होता नहीं है, बट बहुत एक्सेस क्वांटिटी में यदि दिया जा रहा है तो फिर लेटर ऑन कार्डियोवैस्कुलर डिजीज या फिर दूसरी जो मॉर्बिडिटीज़ हैं उनका खतरा रहता है। उसके बाद में हम बात करते हैं कि अंडे या एग जो है इसके फ़ायदे क्या हैं। यहाँ थोड़ा सा आप पेशेंस रखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा एंड आप भी सरप्राइज करेंगे कि कितने फ़ायदे हैं इसके। देखिए, मैंने आपको बताया कि एग के दो पोर्शन हैं, egg white, egg yolk. Egg white जो है it is a complete source of protein, इसको हम बोलते हैं बेस्ट प्रोटीन या रेफरेंस प्रोटीन। तो हम दो ही चीज़ों को कंसीडर करते हैं बेस्ट प्रोटीन के अंदर मेनली जो रहती हैं, एक एग वाइट और दूसरा ह्यूमन मिल्क। तो ये जो दो चीज़ें हैं ये एक रेफरेंस प्रोटीन के आधार पर इनको यूज किया जाता है, मतलब बाकी जो प्रोटीन्स हैं उनको इससे कंपेयर किया जाता है। तो it is a good source of protein. हमारे जो नाइन असेंशियल अमीनो एसिड हैं, ये वो अमीनो एसिड हैं जो हमें बाहर से लेने हैं, हमारी बॉडी उन्हें बना नहीं सकती है और उनके बिना काम नहीं चलेगा। तो ये नाइन के nine amino acids, it is very interesting कि नौ के नौ अमीनो एसिड्स जो हैं ये एग प्रोटीन में प्रेजेंट हैं। तो यदि आप एग प्रोटीन दे रहे हैं तो एक कंप्लीट प्रोटीन उसकी बॉडी में जा रही है। और प्रोटीन का फायदा क्या? प्रोटीन जो है that is a building block, वो आपके बच्चे को मजबूत बनाती है, इम्यूनिटी देती है उसको। तो जितनी अच्छी क्वालिटी की प्रोटीन आप उसे देंगे, बच्चे की ग्रोथ अच्छी होगी, बच्चे का इम्यूनिटी लेवल अच्छा होगा। दूसरी जो चीज़ है वो है एग योक। अब एग योक जो है ये क्या चीज़ है कि हम जो बच्चे को एग खिला रहे हैं उससे बच्चे को जो एनर्जी मिल रही है वो मैक्सिमम एनर्जी उसे एग योक से मिलती है।
एग वाइट से प्रोटीन मिलता है पर मैक्सिमम एनर्जी का, क्योंकि वहाँ फैट्स बहुत अच्छे हैं, कोलेस्ट्रॉल है, उसके अलावा बहुत अच्छे अच्छे विटामिन्स हैं एंड मिनरल्स हैं। तो एग योक में जो फैट्स हैं वो फैट्स कौन से हैं? देखिए, एक बच्चा जो है उसके जो शुरुआत के दो साल होते हैं वो उसके ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। मतलब हमारी बॉडी, हम जो बच्चे को खाना खिलाते हैं तो बच्चे की जो मैक्सिमम जो कैलोरी है उसका बॉडी यूटिलाइजेशन सबसे पहले ब्रेन की ग्रोथ के लिए करती है। माँ के पेट में बहुत ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा जो डेवलपमेंट होता है वो ब्रेन का होता है, और बाहर आने के बाद भी जो शुरू के दो साल हैं उसमें भी जो मैक्सिमम ग्रोथ होती है वो आपके ब्रेन की होती है। तो ये टाइम बहुत क्रूशियल है। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम इन दो साल के अंदर बच्चे को अच्छे से अच्छा न्यूट्रिएंट दें, ऐसा दें जिससे कि उसकी ब्रेन का या उसके दिमाग का विकास बहुत अच्छे रूप से हो। इवन जब प्रेगनेंसी के अंदर भी इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना चाहिए। और ब्रेन की ग्रोथ के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है आपके पास फैट्स। फैट्स बहुत ज़रूरी है और उसमें भी ओमेगा थ्री फ्री फैटी एसिड्स जो कि फिश के अंदर यूजुअली मिलते हैं, वो omega three free fatty acids egg के अंदर भी प्रेजेंट हैं। तो यदि बच्चे को एग दिया जा रहा है तो उसके ब्रेन का भी विकास अच्छा होता है, ब्रेन का डेवलपमेंट अच्छा होता है। इसके अलावा एग्स के अंदर कोलेस्ट्रॉल भी अच्छा है। देखिए, कोलेस्ट्रॉल के बारे में हर समय रहता है कि कोलेस्ट्रॉल को हटा दीजिए डाइट से, कोलेस्ट्रॉल मत खाइए, लेकिन कोलेस्ट्रॉल बॉडी के लिए ज़रूरी है। कोलेस्ट्रॉल से ऐसे ऐसे हार्मोन्स बनते हैं जो हमारी बॉडी की ज़रूरत है। तो कोलेस्ट्रॉल जो है गुड क्वालिटी का भी होता है, बैड क्वालिटी का भी। तो एग के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है वो एक गुड क्वालिटी का है और ओमेगा थ्री फ्री फैटी एसिड्स हैं। अगर बात करें विटामिन्स की कि एग के अंदर विटामिन्स कौन-कौन से हैं, तो नंबर वन विटामिन बी, बी जो है वो इसके अंदर, और उसमें भी विटामिन बी ट्वेल्व जो है उसकी मात्रा बहुत अच्छी होती है। और विटामिन बी बी ट्वेल्व जो है ये दो जगह पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक तो नर्व्स के लिए, हमारी जो नर्व सेल्स होती हैं उनके लिए, और दूसरा इसकी कमी से एनीमिया हो जाता है, खून की कमी हो जाती है। विटामिन बी के अलावा और दूसरे विटामिन्स में vitamin A, D, E, folic acid, ये भी एग के अंदर बहुत अच्छी क्वांटिटी में पाए जाते हैं। आप जानते हैं कि विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो सकती है। डी जो है that is essential for bones, वो कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा रहा है और मल्टीपल यूजेज हैं विटामिन डी के। विटामिन ई एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है और फॉलिक एसिड अगेन बहुत जगह पे काम आता है, उसकी कमी से भी एनीमिया हो जाता है। उसके अलावा बायोटीन प्रेजेंट है और एक और विटामिन है कॉलिन। कॉलिन का रोल क्या रहता है हमारी नर्व सेल्स के अंदर। हमारी नर्व सेल्स जो हैं वो सिग्नल्स को ट्रांसमिट जो करती हैं तो उसमें एक केमिकल चाहिए होता है, दैट इज एसिटाइल कॉलिन, और वहाँ ये जो कॉलिन है ये उसको बनाता है। तो कॉलिन भी जो एग के अंदर है एक अच्छी मात्रा में है और ये एक एग का फायदा है।
अगर बात करें कि इस एग के अंदर मिनरल्स कौन-कौन से हैं, तो मिनरल्स के अंदर selenium, calcium, iodine, phosphorus. Selenium is a very good antioxidant, तो बहुत अच्छे मिनरल्स भी मिल रहे हैं। उसके अलावा आयरन, जी हाँ, बच्चे के अंदर जब हम बात करते हैं छः महीने के बाद तो हमें डाइट में स्पेशली देखना है कि आयरन जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो एग में आयरन है और हीम एंड नॉन हीम दोनों टाइप का आयरन है। आयरन के ऊपर मेरा एक कंप्लीट वीडियो है, आप कई बार मेरे से पूछते हैं आयरन के सोर्स क्या हैं, आयरन का एब्जॉर्प्शन, आयरन के बारे में जितनी भी आपकी क्वेरीज हैं आप वो वीडियो देख सकते हैं, उससे आपको क्लियर हो जाएंगी। तो दोस्तों ये तो बात हुई अंडे के न्यूट्रिशनल बेनिफिट्स की। इसके अलावा भी इसके बहुत बेनिफिट्स हैं, बहुत ईजीली अवेलेबल है, मुझे नहीं लगता कि कहीं पर नहीं मिलता होगा, बहुत आराम से ये मिल जाता है और बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। अगर मैं बना सकता हूं तो कोई भी बना सकता है। इसलिए मुझे एक ही प्रिपरेशन आती है अंडे की भुर्जी बनानी, तो मुझे लगता है कि अगर मैं बना सकता हूं तो इसको कोई भी बना सकता है। इसके बाद पूछा गया है कि किस किस प्रिपरेशन में खिला सकते हैं। That is a good question कि आप उसे बॉईल करके खिला रहे हैं, भुर्जी बन के ऑमलेट बना करके खिला रहे हैं, स्क्रैम्बल्ड फॉर्म में खिला रहे हैं या किस फॉर्म में खिला रहे हैं। तो देखिए जब आप उसे छः महीने पर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो आप जिस भी फॉर्म में उसे बना रहे हैं वो मैश्ड फॉर्म में होना चाहिए, उसको मैश करके खिलाइए। यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताऊं कि आप जब स्टार्टिंग करते हैं, बच्चे को सेमी सॉलिड डाइट की स्टार्टिंग कर रहे हैं, तो आप एक नॉन एलर्जिक फूड से स्टार्ट कीजिए। ऐसे फूड जो कि एलर्जी, जिनके अंदर की एलर्जी के जो अपन देख रहे हैं कि वो कम करते हैं, तो पहले उनसे स्टार्टिंग कीजिए, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना पहले उन पर चलाइए बच्चे को, और फिर उसके बाद ऐसे फूड जो एलर्जी कर सकते हैं उनको इंट्रोड्यूस कीजिए वन बाई वन। तो आप जो पुराना फूड बच्चे का चल रहा है उसमें मैश करके एग दे दिया बच्चे को, और उसके बाद नेक्स्ट 48 आवर्स तक उस पर ऑब्जर्व रखा कि एलर्जी के कहीं लक्षण तो नहीं आ रहे। तो जिस भी फॉर्म में दे रहे हैं आप उसे स्टार्टिंग में मैश करके दीजिए। बॉइल्ड हो सकता है, स्क्रैम्बल्ड हो सकता है, फ्राइड हो सकता है। तो दोस्तों ये बात हुई कि एग से रिलेटेड एग के नुकसान क्या हो सकते हैं, एग के फ़ायदे क्या हो सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि एग एक बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन कई फैमिलीज़ के अंदर नहीं चलता है। तो वहाँ पर आपकी भावनाएं हैं, आपको जितनी चीज़ें मैंने बताई हैं एग से मिल रही हैं वो दूसरी चीज़ों से भी मिल सकती हैं, इसलिए नहीं चलता है तो इट्स ओके. आप सर्च कीजिए जो सारी प्रोटीन के सोर्सेज वगैरह बच्चे को आयरन, कैल्शियम जितना भी मैंने बताया वो दूसरी डाइट से भी मिल जाएंगे। लेकिन यदि फैमिली में एग चलता है तो बिग थम्स अप, बहुत बढ़िया चीज़ है बच्चे के लिए, दैट इज़ अ गुड.
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एग से रिलेटेड आपसे बात करी है। आपको लगता है कि कहीं कोई चीज़ मिस हो गई है, कुछ छूट गया है या कहीं कुछ गलती हुई है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और इसके अलावा कोई क्वेरीज हैं तो वो भी आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.